हेलो, मैं रोहित मौर्य आपका इस लेसन में स्वागत करता हूँ। पिछले लेसन में हमने ये देखा कि जब भी हमें कंप्यूटर की मेमोरी में कुछ वैल्यू स्टोर करना होता है, हम लोग वहाँ पे वेरिएबल डिफाइन करते हैं। वेरिएबल डिफाइन करने के लिए हमारे पास ये सिंटेक्स होता है, जहाँ पे आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में वेरिएबल नेम है, राइट साइड में वैल्यू है। आज के इस लेसन में लोग देखने वाले हैं कि वेरिएबल नेम लिखने के क्या रूल्स होते हैं। और इसका भी ध्यान रखिए, मैंने यहाँ पर यूज़ किया है आइडेंटिफायर। तो आइडेंटिफायर क्या होता है? बेसिकली आइडेंटिफायर के अंदर वेरिएबल नेम तो आते ही हैं, इसके अंदर सारे आते हैं। इसका मतलब ये होता है कि जब भी हम लोग function name लिखेंगे, class name लिखेंगे, module name लिखेंगे या वेरिएबल नेम लिखेंगे तो सेम रूल ही काम करेगा। लेकिन अभी के लिए क्योंकि हमें फंक्शन क्या होता है, क्लास क्या होता है, मॉड्यूल क्या होता है, ये हमें नहीं पता है और इसको हम लोग बाद में पढ़ेंगे, तो अभी के लिए आप इसको इग्नोर कर सकते हैं। और जब भी मैं यहाँ पे आइडेंटिफायर वर्ड का इस्तेमाल कर रहा हूँ तो आप जस्ट उसको वेरिएबल नेम ही समझिए। तो यहाँ पे लिखा गया जो फर्स्ट रूल होता है, ये क्या बोल रहा है कि वेरिएबल नेम या identifiers can be a combination of letters in lower case, upper case, digits and underscore. इसका मतलब क्या होता है कि जब भी आप वेरिएबल डिफाइन कर रहे हैं तो आप इनमें में से लोअर केस से, अपर केस से, डिजिट से, अंडरस्कोर से इनके कॉम्बिनेशन का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर ए इक्वल टू टेन कर रहा हूँ तो बिल्कुल परफेक्ट नेम है क्योंकि मैंने यहाँ पर लोअर केस ले लिया है। मैं यहाँ पे ऐसा लिख रहा हूँ, ये भी बिल्कुल परफेक्ट नेम है। और ऐसा नहीं कि आपको यहाँ पर सिंगल लेटर लेना है, आप वहाँ पे मल्टीपल लेटर भी ले सकते हैं। जैसे इस तरीके से ले रहा हूँ मैं, ये भी परफेक्ट है। मैंने यहाँ पर लोअर केस डिजिट ले लिया, ये भी परफेक्ट है। इसी तरीके से आप इनके कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो बिल्कुल ही सही है, इसमें कोई गलत बात नहीं है। ठीक है, ये भी सही है क्योंकि मैंने यहाँ पर अंडर स्कोर का इस्तेमाल कर लिया है। तो हमारा हो गया फर्स्ट रूल कि हमें lower case, upper case, digits, underscore इसके कॉम्बिनेशन का यूज कर सकते हैं। फिर देखिए हमारे पास यहाँ पे सेकेंड रूल है जो ये बोल रहा है an identifier can not start with a digit. इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब यह है कि अगर हम लोग डिजिट से स्टार्ट करें, जैसे देखिए मैंने ऐसा स्टार्ट कर दिया, तो ये गलत है, ये सही बात नहीं है। आप डिजिट को देखिए यहाँ पे लास्ट में रखना है या कहीं बीच में रखना है तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप स्टार्ट नहीं कर सकते डिजिट से। ये रूल के अगेंस्ट है, इसको आप करेंगे तो आपको यहाँ पर एक एरर देखने को मिलेगा। फिर अपने पास यहाँ पे नेक्स्ट है थर्ड रूल। थर्ड रूल यह बोलता है कि keywords can not be used as a identifiers. तो सबसे पहले हम लोग ये समझ लेते हैं कीवर्ड्स क्या होता है। कीवर्ड्स जो होता है यहाँ पर हर एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में बहुत सारे वर्ड्स जो होते हैं रिजर्व होते हैं जिनका एक स्पेशल पर्पज होता है। जैसे इफ हो गया, एल्स हो गया, फॉर हो गया, ब्रेक हो गया, एंड हो गया। इसी तरीके से बहुत सारे वर्ड्स होते हैं जो कि आप आगे आने वाले क्लासेस में देखने वाले हैं। इनका एक स्पेशल पर्पज होता है, उसी के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। और मैंने यहाँ पे लिंक भी दिया हुआ है, तो आप इस लिंक को क्लिक करके पाइथन के अंदर कौन कौन से कीवर्ड्स अवेलेबल हैं उसको आप देख सकते हैं। तो जब भी हम लोग वेरिएबल नेम डिफाइन कर रहे हैं तो कीवर्ड्स का आप इस्तेमाल नहीं करेंगे एज ए वेरिएबल नेम। जैसे अगर मैं यहाँ पे फॉर इक्वल टू 25 ऐसा लिख रहा हूँ तो अगेंस्ट द रूल है, ये सही बात नहीं है, आपको वहाँ पर सिंटेक्स एरर देखने को मिलेगा। अपने पास यहाँ पे नेक्स्ट रूल है, we can not use special symbols like this. तो हमने यहाँ पे फर्स्ट रूल में ही देख लिया था कि हमें lower case, upper case, digits और अंडरस्कोर, इसके अलावा हम लोग किसी का भी इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो ऑफकोर्स जो भी सिंबल्स यहाँ पे दिए गए हैं वो सब इसके बाहर हैं, तो हम लोग इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। जैसे देखिए मैं अगर यहाँ पे ए हैश ऐसा कुछ लिखने की कोशिश करूँ तो ये गलत है, ये सिंटेक्स सही नहीं है। फिर यहाँ पे देखिए लास्ट रूल क्या बोल रहा है, identifier can be of any length. इसका मतलब यह है कि जब भी आप वेरिएबल डिफाइन कर रहे हैं तो उसका लेंथ कुछ भी हो सकता है, यहाँ पे कोई लिमिट नहीं है। तुम्हारे पास यहाँ पे पांच रूल दिए गए हैं, तो आप वहाँ पे इन पांचों रूल का ध्यान रखेंगे। और साथ में देखिए यहाँ पर नोट भी दिया गया है। नोट में क्या लिख रहा है, Python is a case sensitive language. इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि Python अगर कोई अपर केस में लिखा गया है और दूसरा लोअर केस में लिखा गया है तो दोनों को अलग समझता है। इसका मतलब क्या है, मैं जस्ट आपको एक एग्जांपल से समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए जैसे मान लीजिए कि मैंने a इक्वल टू टेन लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब यह है कि मैंने कंप्यूटर की मेमोरी में टेन स्टोर कर दिया है, जिसको कि हम लोग ए नाम से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब मान लीजिए कोई आपसे बोलता है कि जो ए का वैल्यू आप उसको चेंज कर दीजिए, तो आप ए इक्वल टू ट्वेंटी ऐसा नहीं लिख सकते हैं, क्योंकि Python इस ए को जो स्मॉल केस में ए है और जो यहाँ पे अपर केस में ए है दोनों को अलग समझता है। तो यहाँ पे क्या होगा बेसिकली कि इस लाइन से कंप्यूटर के मेमोरी में यहाँ पे टेन स्टोर हो जाएगा, जिसको कि हम लोग ए से आइडेंटिफाई कर सकते हैं, और इस लाइन से क्या होगा, एक और वैल्यू स्टोर हो जाएगा ट्वेंटी, जिसको कि हम लोग ए से आइडेंटिफाई कर सकते हैं अपर केस से। अगर आपको इस वैल्यू को चेंज करना है तो सेम सेम टू सेम इसी वेरिएबल नेम का इस्तेमाल करना पड़ेगा। अगर आपने उसको अपर केस में कर दिया है तो Python उसको अलग वेरिएबल समझेगा, न कि सेम। इसको हम लोग बोलते हैं केस सेंसिटिव। आपने दूसरा केस का यूज कर लिया तो Python उसको अलग समझेगा। केवल Python ही केस सेंसिटिव नहीं होता है, मैक्सिमम लैंग्वेज केस सेंसिटिव होते हैं। अब हम लोग यहाँ पर जो भी रूल्स देखा हुआ है उसको एक बार कोड में लिखने की कोशिश करते हैं। तो मैंने यहाँ पर प्लस कोड पर क्लिक किया और यहाँ पे हमारे लिए सेल आ चुका है। जो फर्स्ट रूल है वो तो बहुत ही सिंपल है यहाँ पे, तो आप small case, upper case, digit, underscore इसका इस्तेमाल कर सकते हैं आप वेरिएबल नेम डिफाइन करने के लिए। रन कीजिए, आप देखेंगे कोई प्रॉब्लम नहीं है। सेकेंड रूल बोलता है कि आप डिजिट से स्टार्ट नहीं कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे डिजिट से स्टार्ट करने की कोशिश किया है और मैं इसको रन करने की कोशिश करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक एरर दिखाई दे रहा है, सिंटेक्स एरर। फिर हम लोग यहाँ पर थर्ड रूल देख लेते हैं। थर्ड रूल में ऐसा था कि यहाँ पे कीवर्ड्स को हम लोग एज आइडेंटिफाई यूज नहीं कर सकते हैं। जैसे मैं फॉर इक्वल टू ऐसा करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एरर है। और इसका भी ध्यान रखिए, जब मैंने यहाँ पे फॉर लिखा है तो आप देख सकते हैं कि वहाँ पे जो कलर है वो थोड़ा सा डिफरेंट है, वो पर्पल कलर में दिखाई दे रहा है। तो इसका मतलब है कि वो एक कीवर्ड है, तो हम लोग यहाँ पर कीवर्ड्स को as a variable name use नहीं कर सकते हैं। और जो यहाँ पे फोर्थ रूल है, जो हमारे पास यहाँ पे स्पेशल सिम्बल्स हैं उसका हम लोग इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं वेरिएबल नेम लिखने में।
जस्ट देखिए यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे कुछ हैश वगैरह का यूज़ करना चाहूँ, ए हैश समथिंग, तो ये ठीक नहीं है। अब देखेंगे कि यहाँ पर एक एरर दिखाई देगा। आज के लेसन में हमने देखा किस तरीके से हम लोग वेरिएबल नेम लिखते हैं, उसके लिए क्या-क्या रूल्स अवेलेबल है। नेक्स्ट लेसन में हम लोग देखने वाले हैं कि वैल्यू, वैल्यू हम लोग किस तरीके से Python के अंदर लिखते हैं और कौन-कौन से टाइप के वैल्यू Python के अंदर अवेलेबल है, ये सब हम लोग देखने वाले हैं। इसी के साथ में हम लोग ये वीडियो खत्म करते हैं। आपसे मिलते हैं अगले लेसन में। सीखते रहिए, मस्त रहिए।